महाशक्ति स्पेस पावर की रूप में दर्ज करा दिया है अब तक दुनिया के तीन देश अमेरिका रूश और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी अब भारत चौथा देश है जिसने आज यह सिध्धी प्राप्त की है हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है कुछी समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर एल ई ओ लो अर्थ आर्बिट में एक लाईव सेटलाइट को मार गिराया है एलियो लो अर्बिट में यह लाईव सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष था उसे एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है सिर्फ तीन मिनिट में सभलता पुर्वत यह आप्रेशन पुरा किया गया है मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन आप्रेशन था जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी ख्षमता की आवशक्ता थी बैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिये गये हैं हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात है किया पराक्रम भारत में ही विक्सीत एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा सिद्द किया गया है मैं मिशन सक्ति से जुड़े सभी डियारडियों वैज्यानिकों अनुसंधान करता हूं तथा अन्य समंदित कर्मियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है हमें हमारे वैज्यानिकों पर गर्व है अंतरीक्ष आज हमारे जीवन सैली का एक महत्वपुन हिस्सा बन गया है आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द हैं जो अलग-अलग छेत्रों के विकास में अपना बहुमुल्य योगदान दे रहे हैं जैसे क्रिशी रक्षा सुरक्षा आपदा प्रबंदन डियास्ट्र मेनेजमेंट संचार कॉम्मिनिकेशन एंटर्टेन्मेंट टीवी मौसम की जानकारिया नेविगेशन शिक्षा के खेत्र में मेडिकल के खेत्र में ऐसे अने खेत्र हैं हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है चाहे वो किसान हो मच्वारे हो विद्यारती हो सुरक्षा भल हो दूसरी और चाहे वो रेल्वे हो हवाई जहाज हो पानी के जहाज हो या परिचालन की कोई भी बात हो इन सभी जगह उपग्रहों का उप्योग किया जा रहा है विश्व में स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है शायद जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा ऐसी स्थिति में इन सभी उपकरणों की सुरक्षा पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर्ण है आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुस्ति से और भारत की विकास यात्रा की दुरुस्ति से देश को एक नई मजबूती देगा मैं आज विश्वर सबुदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है यह तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हथ्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इस से इस नीती में कोई बढलाव नहीं आया है आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथ्वा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है हम आधूनिक तक्णिक का उपयोग देश के 130 करोन नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहोल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहोल बनाना प्यारे देशवाजियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मुनुद्देश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनीकी प्रगति है आज का यह मिशन आज का यह मिशन शक्ति इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट समर्द राष्ट और शान्ति प्रिया राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए यह महत्वपुन है कि हम आगे बढ़ें और अपने आपको बविशकी चुनवतियों के लिए तैयार करें हमें बविशकी चुनवतियों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मक बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्निक को अपनाना ही होगा सभी भारतमासी बविशकी चुनवतियों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्ष है मुझे अपने लोगों की करमड़ता परतिवध्यता समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वात है हमनी संदे एक जुड़ोकर एक शक्तिशाली खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्मत भी जुटा सके सभी देशवाच्चियों को आजकी इस महान उप्लब्दी के लिए बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत छुप गुम्राएं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साथ्वियों को फिर एक बार अभिननन करता हूं बहुत पहुत धन्यवाद भारत माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता कीजे